नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Upadhyay आपका अपने YouTube चैनल पर स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, हमने पिछली क्लास में स्वर संधि को कंप्लीट किया था। आज मैं आपके सामने लेकर आया हूं vyanjan sandhi। देखो, इससे पहले मैंने आपको ये भी बताया कि जो भी सवाल पूछे जाते हैं केवल और केवल स्वर संधि से पूछे जाते हैं, यानी कि 80% स्वर संधि है और 20% में ही vyanjan sandhi और विसर्ग संधि है, क्योंकि यहाँ पर ये इसमें वो प्रकार नहीं है, इसमें क्या है, बस नियम बनाए हुए हैं। कभी भी इससे क्वेश्चन आएगा तो आपसे सिर्फ और सिर्फ इसका संधि विच्छेद देगा, इसके अलावा कुछ नहीं देता इसमें। ठीक है, तो हम बात करने वाले हैं आज vyanjan sandhi के बारे में, वो देखेंगे कि कैसे vyanjan sandhi क्या होती है। vyanjan sandhi व्यंजन के बाद यदि किसी स्वर या व्यंजन में जो परिवर्तन आए तो vyanjan sandhi कहलाती है। देखिए, जैसे यहीं देख लो आप, दिगंबर, हमने इसका संधि विच्छेद करा दिग प्लस अंबर। यहाँ पर जो है, यहाँ देखो जिसमें यहाँ नीचे हलंत लग जाता है, इस वाले को हलंत बोलते हैं। भाई यहाँ हलंत लग गया तो इसमें अब ए नहीं रहा, ये केवल और केवल क्या बचा है, कै। और कै यहाँ तो देख रहे हो, यहाँ आया ये व्यंजन और यहाँ आया ये स्वर। यदि इस बात को आपको ध्यान रखना है, या तो व्यंजन प्लस स्वर का भेद हो, स्वर का योग हो, तो क्या बनेगी, vyanjan sandhi बनेगी। यदि व्यंजन और व्यंजन का भी योग हो, व्यंजन और व्यंजन, तब भी क्या बनेगी आपकी, vyanjan sandhi ही बनेगी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर मैं आपको ये बात करने वाला हूँ, यहाँ इसका नियम नंबर एक ही लेकर आया हूँ। नियम नंबर एक देखो, नियम नंबर एक क्या कहता है। नियम नंबर एक सिंपल सा है, बस इसमें आपको संधि विच्छेद देखने और कुछ नहीं है। जिसमें देखो सभी पे हलंत लगा हुआ है, यानी कि इससे हमें पता चल रहा है कि ये सारे के सारे क्या है, ये व्यंजन है भाई, सारे के सारे क्या है, व्यंजन। तो यहाँ पर हम जब vyanjan sandhi पढ़ रहे हैं तो सब यहाँ पर आपको व्यंजन मिलेंगे। जब हम स्वर संधि पढ़ रहे थे तो वहां पर हमने स्वरों को देखा था। अब यहाँ देखो, अगर हम, अगर देखो, अगर ये आएगा तो ये इसमें चेंज हो जाएगा, अगर ये आएगा इसमें चेंज हो जाएगा, ये आएगा इसमें चेंज हो जाएगा। अब ये जो सेकंड वाली लाइन बची ये वाली, अगर इसमें से भी कोई आएगी तो इसमें चेंज हो जाएगी, ये इसमें चेंज हो जाएगी, यानी कि होना चेंज पहले वाले में ही है, इस वाले में होना है, जिसे हम कचट्टब लिख रहे थे पहले। ठीक है, तो भाई यहाँ पर इसके उदाहरण लेकर आया हूँ। नियम नंबर एक क्या कहता है, जैसे आ गया दिगंबर, और आपसे इसमें पूछ लिया कि बताओ इसका संधि विच्छेद होगा क्या, इसका संधि विच्छेद बताओ, तो ये नियम नंबर एक लग रहा है। तो ये जो गया आया है यहीं से टूट रहेगा ये, तो दिग तो हम करेंगे नहीं, क्योंकि इस नियम के अनुसार गै क्या हो रहा है, कै में कन्वर्ट हो रहा है, तो हमने गै को कै में कन्वर्ट कर दिया, तो ये हो गया दिक और प्लस बन गया अंबर, तो ये क्या बन गया भाई, दिगंबर। ये क्या बन गया, दिगंबर। इसकी बहुत बार संधि विच्छेद पूछा गया है पेपर में, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो यहाँ पे आया दूसरा वर्ड लिया है मैंने दिग्गज, इस गै का ये आधा गै है, अगर इसे मैं बाहर निकालूंगा तो क्या इसे मैं ऐसे लिख सकता हूँ? हाँ जी बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि जिस पे हलंत लग जाता है वो क्या हो जाता है बेटा, आधा हो जाता है। ठीक, तो हमने दिग्गज को इसको तोड़ लिया, दिक जमा गज। अब ये गै का क्या हो गया है, गै का फिर से क्या हो गया, तो ये क्या बन गया, गज बन गया, ठीक है। अब ये रूल केवल गै पे ही नहीं लगेंगे, ये दो तो संधि विच्छेद तुम सोच रहे हो कि गै गै के बता दिए, एक और चलो अलग से ले लेते हैं, ये आया ना षडानन, षडानन, तो इसका बेटा क्या हो जाएगा, ये जो डे आया है ये वाला, ये इसमें कन्वर्ट हो जाएगा टे में, तो ये क्या हो गया, सट प्लस आनंद, सट प्लस आनंद, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बहुत सारे संधि विच्छेद हैं, प्रैक्टिस करोगे तो नियम नंबर एक से ज्यादा क्वेश्चन मिलेंगे देखने को, आप किसी भी बुक से करोगे तो नियम नंबर एक से मिलेंगे, आसान है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है इसमें। आ जाओ भैया दूसरे नियम पे। दूसरा नियम क्या कहता है, च छह का नियम, जय जय न न का नियम। अगर एक ही जैसे आए, जैसे ये है एक आधा और एक पूरा, एक आधा एक पूरा, देख रहे हो कहीं भी एक जैसे हैं, ऐसा नहीं है भाई ये आ गया फिर आ गया ये नियम लग जाएगा, ये नियम तब नहीं लगेगा, ये नियम जब लगेगा जब एक जैसे हो सारे, एक जैसा दिख रहा है भैया, च छह जय जय न न एक ही जैसे दिखाई दे रहे हैं। अब देख रहे हो इनका क्या हो जाएगा, जब संधि विच्छेद करेंगे तो तय बन जाएगा। कैसे बनेगा जी ये बताओ, जैसे आ गया उच्चारण, तो उच्च, तो इसका उच्च का क्या हो जाएगा, तय हो जाएगा, आधा चय का क्या हो जाएगा, तय हो जाएगा, और प्लस चार ऐसा कैसे लिखा जाएगा। और देखो सज्जन आ गया तो इस जय का क्या हो जाएगा, तय हो जाएगा, और प्लस जन ऐसा कैसे लिखा जाएगा। जगन्नाथ, इस नय का क्या कर दूँगा, तय कर दूँगा, ये रहा, इस नय का क्या हो गया, तय हो गया, तो इसका क्या बन गया भैया, जगत और प्लस नाथ बन गया, ठीक है। नियम नंबर दो बहुत आसानी से आपको समझ में आया होगा, बहुत ही आसान चीज है ये, इतनी हर चीज नहीं है। और देखिए नियम नंबर तीन पर आ जाओ भाई जल्दी से, ये अंकी बिंदी है, अंकी बिंदी का नियम कहते हैं इसको हम। अगर अंकी बिंदी किसी में आ जाए तो ये किसमें चेंज हो जाएगी, मैं में परिवर्तित हो जाती है। अब ये मैं में परिवर्तित बताओ जी कैसे होगी, यहाँ देखो बेटा संविधान है, ये ये है संवाद, संवाद, इस संवाद को जब संधि विच्छेद करेंगे तो सम प्लस क्या हो जाएगा, ये वाद हो जाएगा, क्योंकि ये अंकी बिंदी किसमें चेंज होगी, मैं में चेंज होगी। और देखो संधि, अब हम जब इसका संधि विच्छेद करेंगे तो इसका कर देंगे मैं, है ना, अंकी बिंदी का मैं सम, और ये बच्चा खाली ये धी यहाँ पर आ गई समधि। संतोष है, संतोष, सम का अंकी बिंदी का कर दो मैं, और ये तोष ऐसा का ऐसा ही। तो नियम नंबर तीन हमारा कंप्लीट, आसान है, ठीक है। ज्यादा प्रैक्टिस करोगे, गिने चुने शब्द हैं, ये पेपर में पूछ ले जाओगे। और देखो च छह का नियम, च छह का नियम, अब तुम सोच रहे हो दो दो च छह बना रखे है आपने, हाँ जी दो ही नियम है इसमें, तो मैंने एक साथ ही ले लिए हैं। च छह का नियम, ये नियम नंबर पहला समझ लो च छह का, और ये समझ लो आप दूसरा, ठीक है, कैसी मान लो। अब इसमें जैसे च का नियम आ गया, जब भी हम ये संधि विच्छेद करते हैं च क्या हो जाता है, विलुप्त हो जाता है, च क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। मतलब कैसे होगा जी खत्म, यहाँ देखो इसका उदाहरण लेकर आया हूँ, जैसे अनुच्छेद हो गया, तो अनु क्या करेंगे, अनु जमा छेद, ये जो च है ये खत्म हो गया भाई, च को क्या करते हैं हमने समाप्त कर दिया, मतलब संधि विच्छेद करने पे ये च हट जाता है, कुल मिला के बात ये है। दूसरा है शिव छाया आ गया, तो शिव प्लस क्या हो गया, छाया हो गया, विच्छेद आ गया, वि जमा क्या हो गया, छेद हो गया, ठीक है। तो इसी तरीके से जितने भी ऐसे शब्द आते हैं वे संधि विच्छेद करने पर ये जो आधा च है ये हट जाता है, ठीक है। ये बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अब दूसरा नियम क्या कहता है इसे देखो, इस च का तो बना देंगे भैया तय, क्या बना देंगे, च का तय, इस छ का बना देंगे स, ठीक है जी, इस च का तय, छ का स। अब ये देखो कैसे बनाएँगे, जैसे आ गया बेटा सच शास्त्र, ये आया है। अब देखो ये जब मैं संधि विच्छेद करूँगा इस स और ये आधा च का क्या बन जाएगा, ध, सत, और प्लस क्या हो जाएगा ये शास्त्र बन गया। ठीक है, और देखिए जैसे आ गया आपका तच्छिव, तच्छिव, तो इस तय और ये च का बन गया आधा तय, और प्लस छ का क्या हो गया स, और ये बन गया शिव, तत् प्लस शिव। ठीक है, तीसरा है उच्छ्वास। अगर देखो उ और इस च का क्या बना दिया तय, उत प्लस और क्या बन गया श्वास बन गया। ठीक है, तो इसी तरीके से इसका च का तय हो जाता है, छ का स हो जाता है। ठीक है, बहुत अच्छे से ये समझ में आया होगा आपको च छ का नियम। इसके बहुत सारे उदाहरण हैं, किताब आपके पास में कोई सी भी हो, hindi में सभी में आप विसर्ग संधि में जाना, यही उदाहरण देखने को आपको मिलेंगे। और एक्स्ट्रा जब करोगे, प्रैक्टिस करोगे, ज़्यादा बेटर हो जाएगी, पक्की हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि भाई मैं तुम्हें जो है तीन तीन उदाहरण से ही इसे पक्की करवा दूँगा। ठीक है, बच्चा सोचता है भाई अब तो समझ में आ गया, अब क्या करेंगे, अब रहने देते हैं। लेकिन भाई साहब यहाँ अगर आप प्रैक्टिस करोगे ज़्यादा से ज़्यादा जब ही चीज़ें पक्की होंगी, अदरवाइज इतने पक्की नहीं होने की, इस बात को ध्यान रखेंगे आप। इसके बाद में और देखिए, अब आ जाते हैं इसमें the the का नियम। किसका नियम? The the का नियम। ये the the का नियम और देख लेते हैं क्या कहता है। नियम नंबर चार है ये, इसको बोलते हैं the the का नियम। ये जो नीचे है ना, ये ये ध है भाई, ये ध है। ठीक है, तो the the का नियम क्या कहता है, ये वाला जो द है ऊपर वाला, ये तो हो जाएगा तय में चेंज। ठीक, और ये जो ध का नियम है, ये जो ध है, ये हो जाएगा है में। ठीक है जी, तो ऐसे है। उदाहरण लेकर आया हूँ, इसके भी तीन उदाहरण लाया हूँ, सबके तीन तीन उदाहरण है एक साथ। ठीक है, अब यहाँ देखो, जैसे आपका आ गया ये उद्धार, इसका द का बना दूँगा तय, उत और प्लस इस ध का बना दूँगा है, उत प्लस हार, बन गया संधि विच्छेद। ठीक है, अगर मान लिया ये नियम ना पड़े होते तो हम क्या करते इसमें, इसमें तो बस उद और प्लस जैसे जैसे ध लिखा उसे ध और धार ऐसा करते होता। ठीक है, तो वो गलत हो जाएगा। ये नियम के अनुसार चलोगे संधि से एक भी परसेंट गलत नहीं होगा। अस्सी परसेंट तो स्वर संधि आती है और विसर्ग और vyanjan sandhi बीस ही परसेंट पूछी जाए, क्योंकि इसमें नियम है, उसके प्रकार है। यहाँ पर देखो आ गया आपका उद्धरण, तो इस द का क्या बना दूँ मैं, तय, इसे ध का बना दिया है, तो क्या हो गया ये उत जमा रण। और देखो उद्धंत, इस ध का, इस द का बना दिया तय और इस ध का बना दिया है, उद प्लस हंत, उत प्लस हंत। अब आ जाओ भैया नियम नंबर पांच, एक नियम नंबर पांच और है उसे और देखो। ये है सेठ है का नियम। किसका नियम है भैया? सेठ है का नियम है। सेठ है के नियम में कैसे, ये जो आधा से है ना, अगर मैं इसे ऐसा लिख दूं तो कोई दिक्कत परेशानी, क्योंकि हलंत लगा दिया ना मैंने इस पे, तो ये ऐसा ही है, यू ही है बिल्कुल सेम। ठीक है, क्योंकि मैंने निकाल कर लग लगाया तो इसलिए यहाँ पर से में हलंत लगा दिया, सही है ये। इस से का क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा।
छोटा सा। इस ठ का क्या बना देंगे? ठ बन जाएगा। अब ये कैसे उदाहरण देख लो, जैसे आ गया ये आपका प्रतिष्ठित, तो प्रति तो शुरू का ऐसा क्या ऐसे ही रहेगा क्योंकि इसमें तो सेट है आ नहीं रहा। अब लास्ट वाले में आया है, अब देखो इस स का आधा स करूंगा तो यूं लिखा जाएगा, इसे या तो ऐसे लिख दो या ऐसे लिख दो, बात एक ही है। फिर ये छोटी की मात्रा, इस पर छोटी की मात्रा चढ़ा दी, इस ठ का क्या बना दूं? ठ का बना दिया थ, क्योंकि नियम क्या रहा हमारा, और तय ऐसा का ऐसे ही बन गया प्रतिष्ठित का, प्रतिष्ठित का बन गया प्रति जमा स्थिर, प्रति जमा स्थित। और देखियो युधिष्ठिर, युधि ऐसा कैसे ले दिया, अब यहाँ सेट है तो यहीं आ रहा, यहीं चेंज होगा, छोटी की मात्रा छोटी की मात्रा, इस स का बना दिया छोटा से और इस ठ का बना दिया थ, और ये रे युधिष्ठिर हो गया। इसके बाद में नियम नंबर छह क्या कहता है भैया? नियम नंबर छह ये कहता है कि ये जो श है ये छोटा सा हो जाएगा। कैसे हो जाएगा? जब संधि विच्छेद करोगे तब। ऐसे ही शब्द आएंगे इसमें, जैसे निषेध हो गया तो नी जमा इस स का क्या बन जाएगा? स बन जाएगा, नी जमा सेद। अभिषेक, तो अभी का ऐसे कैसे रहेगा और इसका क्या बन जाएगा? ये श एक है से। और देखो और एक दो उदाहरण इसमें बता देता हूं मैं तुम्हें। जैसे सपोज करो, यहां बता दूं, जैसे आ गया आपका विषम, विषम, तो इसका क्या हो जाएगा? वी और जमा सम, विषम, इस तरीके से ये वाला जो है ना इसमें कन्वर्ट हो जाएगा। अच्छा एक नियम और बता रहा हूं मैं, चलो नियम नंबर क्यों डालो इसमें, ऐसे ही देख लो। जैसे आपका भैया आ गया ऐसे कृष्णा, कृष्णा, तो इसका संधि विच्छेद क्या होगा जी? इसका कृष और प्लस ना, संधि विच्छेद करते समय इस ना का ये वाला ना हो जाता है इसमें, ठीक है। तो एक नियम आपको ये भी ध्यान रखना है। तो बताओ क्या है vyanjan sandhi में? Vyanjan sandhi बहुत आसान है, ठीक है। बच्चे सोचते हैं हार्ड है, बस स्वर संधि को कर लेते हैं। अरे ये इसमें पांच छह नियम है, इसको देख लो आप, ठीक है। ये दिखा भी दिए, बिल्कुल लिख के भी लाया, उसका स्क्रीनशॉट ले हुए और भी बेटर रहेगा, क्योंकि स्क्रीनशॉट लेने से क्या होगा कि तुम एक नज़र में इसका रिवीजन कर सकते हो। समझा मैंने आपको दिया ही है, ठीक है। तो अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। तो ये स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो उसका, ठीक। तो भैया ये आपकी जो है आपकी बची एक विसर्ग संधि, ठीक है, उसकी भी मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद, जय हिंद।